Hey guys, कैसे हैं आप सब? बेटर? ओके, सो एक बार फिर से स्वागत है आपका इस अपने YouTube channel learn with Payal पे। गाइस, अगर आप इस चैनल पे न्यू आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, बिकॉज आपका सब्सक्रिप्शन ही मेरा मोटिवेशन होगा। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ stock market. Stock market होती क्या है, कैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं, कैसे ट्रेडिंग करते हैं, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। अब stock market, share market, equity market, ये टॉपिक्स हम कवर करेंगे। Guys, first of all stock market होती क्या है? बड़ा ही कंफ्यूजिंग सा नेम है ना कि एक्चुअल में ये है क्या। मान लो आपकी सिटी में कुछ आ, कोई भी सपोज फेमस चीज़ है, लाइक मैं एग्जांपल ले रही हूँ, रामू के छोले भटूरे बहुत फेमस है, एग्जाम्पल के लिए बता रही हूँ। अब रामू क्या करता है, मॉर्निंग में आता है, बारह बजे तक अपने छोले भटूरे ख़त्म करता है और घर जाता है। अब रामू ने दिमाग लगाया कि मैं बारह बजे तक काम कर रहा हूँ, घर पे आ रहा हूँ, मेरी वाइफ मुझसे किच-किच कर रही है, क्यों ना मैं अपने बिजनेस को थोड़ा सा और बढ़ाऊँ और शाम तक छोले भटूरे सेल करूँ। रामू ने ये टेक्निक अपनाई। उसके पास जो आइडिया था ना, उसके जो छोले भटूरे का मसाला था वो किसी और के पास नहीं था। उसके छोले भटूरे बहुत बिक रहे थे मार्केट में, पर बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए मान लो उसके पास पैसा नहीं है, अपने बिजनेस को वो पूरे स्टेट में फैलाना चाहता है। अब बैंक में जाएगा, बैंक वाले दस तो चक्कर कटवाएंगे, ईएमआई भरवाएंगे, इतना सिक्योरिटी कुछ भी नहीं है उसके पास। अब उसने क्या किया, मार्केट में शेयर इशू कर दिए। शेयर मीन्स क्या होता है, लाइक उसको वन करोड़ चाहिए, अब वन करोड़ के बदले में वो बीस परसेंट की पार्टनरशिप ऑफर कर रहा है कि मेरे बिजनेस में जितना प्रॉफिट होगा उसका बीस परसेंट मैं तुम्हें दूंगा, काम सारा मैं करूंगा, सिर्फ तुम पैसा लगाओ। तो कुछ लोग मिलके उस बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करते हैं। Are you getting? This is stock market. देखो stock market kya hai, वो मार्केट प्लेस जहां पे बायर और सेलर मिलते हैं और ट्रेड करते हैं लिस्टेड कंपनीज में। इस चीज को ध्यान रखना। जैसे हम बोलते हैं शेयर बाजार, क्लियर। अब इसमें क्या है, प्राइमरी मार्केट भी है, सेकेंडरी मार्केट भी है। अब दोनों के बारे में पढ़ेंगे। प्राइमरी मार्केट में जो न्यू फ्रेश इशू शेयर्स होते हैं, फर्स्ट टाइम मार्केट में इशू हुए हैं, उसमें डीलिंग होती है। और सेकेंडरी में क्या है, जो ऑलरेडी मार्केट में इशू हो चुके हैं। जैसे अगर मैं बात करूं हिस्ट्री, stock market आया कैसे, अब ये देखो टाइम बता रहा है सिक्सटीन हंड्रेड ईयर। इस पे क्या हुआ, ईस्ट इंडिया जो कंपनी थी ना, उसने एक्सप्लोर करनी थी शिप्स को, शिप्स के थ्रू वो एक्सप्लोर करने जा रही थी। अब उसको एक्सप्लोर करने के लिए पैसा चाहिए था। उसने पैसा कहाँ से कलेक्ट किया, लोगों से कलेक्ट किया और लोगों को उसके बदले में कुछ ट्रेजर दे दिया, खजाना दे दिया। ऐसे ही तो देखो हमारे रामू ने किया, उसने भी तो लोगों से पैसा कलेक्ट किया, बिजनेस चलाया और बदले में कुछ ना कुछ प्रॉफिट का पार्ट दिया।
ईस्ट इंडिया कंपनी ने इस कंसेप्ट को स्टार्ट किया था। अब Stock Market और क्या होता है इसमें? प्राइमरी मार्केट जहाँ पे स्टॉक्स को क्रिएट किया जाता है और सेकेंडरी मार्केट जहाँ पे ऑलरेडी प्रीवियसली जो इशू हो चुके हैं स्टॉक्स उनमें डीलिंग की जाती है। Are you getting? Okay, तो क्या इंडिया की जो Stock Market है वो रिस्की है? कैसे वर्क करती है ये? सबसे पहले तो यही पता होना चाहिए, तभी बताएंगे ना रिस्की है या नहीं है। अब Stock Market वर्क कैसे करती है? Stock Market में हम शेयर्स खरीद सकते हैं, सेल कर सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं। अब, अब ये ट्रुथ है या मिथ है कि Stock Market रिस्की है? पैसा लगाऊं या नहीं लगाऊं, मुझे डर लग रहा है, बताओ कैसे होगा ये? तो क्या कंसीडर करना चाहिए शेयर मार्केट में पैसा लगाते टाइम? इसमें हम फंडामेंटल एनालिसिस और परसेप्शन, जिसको हम बोलते हैं टेक्निकल एनालिसिस। अब देखो फंडामेंटल एनालिसिस हम कब करते हैं? जब हमारी इंट्रिंसिक वैल्यू तो कम है बट इशू प्राइस क्या है, ज़्यादा है, उस केस में हम फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं। Are you getting? ये देखो graph, this is technical analysis. अब इसमें ये आपको क्या शो कर रहा है कि price projection is the height of the triangle, और वहाँ पे वो बता रहा है कि ब्रेकआउट लेवल क्या होगा, डायरेक्शंस क्या होंगी। अब सेकेंडरी मार्केट, अब इसमें कौन से स्टॉक एक्सचेंज है जो प्रीवियसली इश्यूड स्टॉक को डील करते हैं। लाइक like, हमारे अगर मैं इंडिया की बात करूं, two is there, one is BSE and second is NSE जो निफ्टी में डीलिंग करता है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। अब बुल और बियर दो टर्म यूज़ की जाती हैं। बुल और बियर क्या होता है Stock Market में? जो इकॉनमी हमारी, जिस इकॉनमी, जो इकॉनमी ना बहुत बड़ी है और उसके स्टॉक प्राइसेस राइज होते जा रहे हैं, दैट इज बुल मार्केट। और बियर मार्केट मंदा, जब आपकी इकॉनमी बैड सिचुएशन में जा रही है, रिसेशन आ रहा है, that is bear market. Are you getting? This is the graph की how we will calculate it. इसको भी हम डिटेल में करेंगे। फर्स्टली आज मैं सिर्फ आपके लिए इंट्रोडक्शन लेके आई हूँ कि प्राइजेस हमारे चेंज होते कैसे हैं डिमांड और सप्लाई से। किसी प्रोडक्ट की डिमांड जब बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है तो उसके प्राइजेस क्या होने लगते हैं, डाउन। बट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं डिमांड और सप्लाई। डिमांड और सप्लाई में चेंजेस आने की वजह से स्टॉक प्राइस कैसे चेंज होता है। लाइक like, क्या कारण है कि डिमांड और सप्लाई चेंज हो रही है? Are you getting? अब कौन से स्टॉक्स में हम इन्वेस्ट करते कैसे हैं, क्यों इन्वेस्ट करते हैं? जो इसकी इन्वेस्टमेंट है ना, in the market are 3 times the annual return of inflation and, uh, saving and treasury bonds. You can make good money in the market. This is the main reason. देखो अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, दैट मीन्स आप क्या कर रहे हो वहाँ पे, एफर्ट्स तो नहीं लगा रहे ना, घर बैठे बैठे आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो अपने मनी को। और एक बात बताओ, मनी जो है वो ऑलरेडी पड़े पड़े तो डबल होगी नहीं ना, अच्छे रिटर्न्स आते हैं अगर आप अच्छे शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब ये कह रहा है अगर मैंने मनी लूज़ कर दिया तो ज़रूरी थोड़ी है कि प्रॉफिट ही होगा, तब क्या होगा? तो एक्सपर्ट से आप ओपिनियन ले सकते हैं कि आपको कब सेल करना है, बाय करना है, होल्ड करना है। सो करियर OPPORTUNITIES क्या हैं? STOCK MARKET को आप जब लर्न करोगे तो आप क्या-क्या सीख सकते हो। फर्स्टली आप स्टॉक ब्रोकर बन सकते हो, फाइनेंशियल एडवाइज़र बन सकते हो, इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र बन सकते हो, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज आप प्रोवाइड कर सकते हो, रिसर्च एनालिस्ट बन सकते हो, ऑनलाइन आप स्टॉक में ट्रेडिंग भी कर सकते हो, and the last but not least financial analyst भी बन सकते हो। ये इसी में आ जाएगा आपका इक्विटी एनालिस्ट, जिसमें फंडामेंटल और टेक्निकल दोनों एनालिस्ट कर सकते हैं। So guys thank you so much. अगर वीडियो पसंद आया हो कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो में कोई डाउट हो, कोई कमी हो मेंशन करना। Thank you, thank you so much guys. Hit the like button and share with your friends and family. Thank you, thank you so much.